Good morning eighth class. बेटे आज हम एक्सरसाइज 2.2 स्टार्ट कर रहे हैं and the first sum is if you subtract one by two from a number and multiply the result by one by two you get one by eight, find the number. बेटे स्टेटमेंट ध्यान से रीड करनी है। कहते हैं if you subtract one by two, अगर हम सब्ट्रैक्ट करते हैं वन बाई टू को किसी नंबर में से और जो रिजल्ट आता है उसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितना गेट होता है वन बाई एट। तो हम मान लेते हैं सबसे पहले हमारे पास नंबर क्या है एक्स, हमने नंबर ले लिया एक्स, तो उसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करना है वन बाई टू, एक्स में से वन बाई टू सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये हमारा आ गया सब्ट्रैक्ट करने के बाद। और जो रिजल्ट है उसको कितने से मल्टीप्लाई की है वन बाई टू से, तो हमें कितना गेट होता है, मतलब इसको सॉल्व करके हमारे पास आंसर कितना आता है वन बाई एट। आपने इक्वेशन ध्यान से बनानी है, उसके बाद उसका सोल्यूशन। वन बाई टू को एक्स से मल्टीप्लाई करो तो one by two x, one by two को वन बाई टू से करेंगे तो one by four is equal to one by eight. अब देखिए ये एक्स वाला नंबर है और ये विदाउट एक्स, तो विदाउट एक्स वाले नंबर को हम दूसरी साइड ले जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, उधर जाके प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब वन बाई टू एक्स, सबसे पहले हम ये रैशनल नंबर है इसका एलसीएम निकालेंगे, एट और फोर का एलसीएम होता है एट, एट के टेबल पर एट कितने पे आता है वन, वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन, फोर के टेबल पर एट कितने पे आता है टू, तो वन को टू से करेंगे तो टू, तो one by two x is equal to three by eight. यहाँ तक हो गया। अब हमें क्या निकालनी है एक्स की वैल्यू, तो थ्री बाई एट, तो ये वन बाई टू है तो दूसरी साइड जाके क्या हो जाएगा टू बाई वन, तो इसकी कटिंग करो, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, तो हमारा नंबर कितना आ गया थ्री बाई फोर, यानी कि हमें नंबर कितना गेट हो गया है थ्री बाई फोर। उसके बाद नेक्स्ट नंबर है, next question and the second question is the perimeter of a rectangular swimming pool is 154 metre, its length is 2 metre more than twice its breadth. What are the length and breadth of the pool? Perimeter कितना है स्विमिंग पूल का 154 मीटर, जो लेंथ है 2 metre more than twice its breadth, की जो लेंथ है वो 2 मीटर ज़्यादा है ब्रेथ के ट्वाइस से, तो what are the length and breadth of the pool. तो बेटे हमें लेंथ ज़्यादा है तो हम मान लेते हैं ब्रेथ, ब्रेथ ऑफ पूल कितनी है एक्स, तो लेंथ कितनी हुई दुगने से, एक्स का दुगना क्या हुआ टू एक्स, कितनी ज़्यादा है टू ज़्यादा, यानी टू एक्स प्लस टू, और पैरामीटर कितना दिया है पूल का? 154 मीटर। तो पैरामीटर का फॉर्मूला क्या था? Two into L plus B is equal to one fifty four. Length कितनी है? Two x plus two, breadth कितनी है? एक्स। तो टू और एक्स कितने हो गए? Three x plus two. आगे की जो इक्वेशन है बेटे आपने खुद से सॉल्व करनी है। इतनी इक्वेशन मैंने आपको समझा दी, आगे की इक्वेशन आपने खुद से सॉल्व करनी है। नेक्स्ट वन है sum number three. The base of an isosceles triangle is four by three. Isosceles triangle का बेस यानी नीचे वाली जो साइड है वो है four by three and the perimeter of triangle is four two by fifteen centimetre. What is the length of the either of the remaining equal side. देखिए आइसोस्केल ट्राइंगल में क्या होती हैं? थ्री साइड्स होती हैं, जिसमें से टू साइड्स क्या होंगी? इक्वल। आइसोस्केल ट्राइंगल की टू साइड्स क्या होंगी? इक्वल। जैसे हम ये ट्राइंगल ड्रॉ करेंगे, ये और ये साइड क्या है? इक्वल, यानी एक्स और एक्स। नीचे वाला बेस है फोर बाई थ्री। इन तीनों को प्लस करके कितना आता है? फोर टू बाई फिफ्टीन। तो आप तीनों साइडों को प्लस करके इसके इक्वल करेंगे और आपकी जो इक्वल साइड है वो निकल आएंगी। उसके बाद है sum number four five six seven. तो सेवन तक सम आपने इसी तरीके से ही ट्राई करने हैं। तो आज के लिए बेटे आपने वन से लेके सेवन सम ही कंप्लीट करने हैं फेयर नोटबुक्स के ऊपर। Thank you students.